हलो फ्रेंट्स वेलकम बाक तो माई चानल फ्रेंट्स आज को जो वीडियो है वो बहुत ही खास है अपनी पेरेंट्स के लिए जी हा हम पैरेंट्स को बहुत सरा क्वेश्चन रहते है कि बच्चों को डाइपर पहनाना चाहिए एक नहीं जी हा यह क्वेश्चन में भी जब निव निव पैरेंट्स बने थी तब मेरे को भी बहुत सरा डाउट था कि बच्चों को बच्च मेरी जो बच्ची है उसका कोई स्क्रीन डीटेशन ना हो रैशिस ना हो क्योंकि हम लोग बहुत सुनते है कि अगर बच्चे को हम डाइपर पहनाते है तो उनको रैशिस हो ज रैशेस टाइप हो गया था उसके बाद से मैंने डॉक्टर से कंसल करके कुछ प्रिकॉशन का जो मैं आज आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ अगर अप प्रिकॉशन से अगर अपने बच्चों को हैंडल करो अपने डाइपर के साथ तो कुछ नहीं होता तो बहुत लोग बोलते है कि कपड़े का डाइपर यूज करो बट कपड़े का डाइपर मेरे हिसाब से कपड़े का डाइपर बिल्कुल अच्छा नहीं है क्योंकि winter season आ रहा है या कोई भी season है रात को जब आप सो जाते हो बच्चे कप पी कर दे आपको नहीं मालूम तो वो बच्चे भीगे में सोय रहते हैं उससे बच्चों का तभियत खड़ाप हो सकता है तो मैं prefer नहीं करती हूँ जो कपड़ा का diaper होता है अगर आप जो नॉर्मली जो डाइपर होता है जो हम शॉप से खड़ते है वो डाइपर में अगर आप प्रिकॉशन से पैनाते हो तो बच्चे को कोई राशिस प्रॉब्लम नहीं होता है कि आपका बच्चा कितने टाइम इंटर्वेल में वो पी करते है तो अगर एक डाइपर मैक्सिमम दो या तीन घंटे तक ही होना चाहिए पैनाना चाहिए उसके बात आप चेंज कर देना चाहिए एक बच्चा अगर दो या तीन घंटे कंटीन इस एक ही डाइपर में है तो उसको तुरंट चेंज कर देना चाहिए कि बच्चे लोग बहुत जादा पी करते है अगर थोड़ा बड़ा हो और थोड़ा कम जादा इंटर्विल में अगर पी करते है तो ठीक है नहीं तो छो बच्ची जो होते हैं वो हर आदे गंटे में एक दिया दो बर पी तो कड़ी देते हैं तो दो या तीन गंटे से जादा डाइपर पनाना बिल्कुल अच्छी बात नहीं है अगर आप दो या तीन गंटे से जादा पनाती हो तो वो इस्यू आपको फेस करना पड़ता है तो आप दो या तीन गंटे से जादा बिल्कुल डाइपर मत पनाएए जो आप अगर अपने बच्चे को डाइपर प्रेफर कर जड़े हो तो आपका जो इन्वेस्मेंट इन्वेस्ट कीजी अच्छे डाइपर में फॉर एक्जाम्पल हमालाया है उसके बाद पैंपर है उस बहुत अच्छे है लोकल अगर आप डाइपर युज़ करते हो तो इस अच्छे नहीं है अभी मैं रिसेंटली जो है अपने बच्चे को में हमालाया का जो डाइपर है मैं वह दे रही हूं क्योंकि वह अलवेडा प्रोटेक्टेट है तो उसमें मेरा बच्चे को कोई इस् स्किम आप दे सकते हो इस अरिया में उसका डाइपर रहता है तो उसमें क्या होता है अपका बच्ची का स्किन स्मूध रहता है तो अगर आप यह सब चीज फॉलो करेंगे तो आपको बच्ची को बिलकूल रैश होने का या फिर स्किन इलिट्रेश होने का कोई प्रोबलम आप अपने बच्चों को बिल्कुल पहना सकते हो कोई इश्यू नहीं अगर आप बहार जा रहे हो तो मेक श्यूर आप मैक्स तो मैक्स तीन या चार घंटे इस से ज़दे तो बिल्कुल नहीं आप तुरन डाइपर चेंज कर देना और आपको चेक भी करना बहुत जरूरी है कहीं वह जादा अगर पी करता है तो आपको दो घंटे में आपको शायद चेंज करना पड़े तो बाइस करना बहुत है और फूर्टन जी भार चीज है आप जब डाइपर पहना रहे हो बाइपर पहनाने से पहले आप अपने बच्चों को चेक कर लेना कहीं आपको जो जो जिस धापे डाइपर पहनाते होसा गिला ना हो वेट ना हो बिल्कुल ड्राइप हो अच्छे से तभी उसको डाइपर पेनाओ अगर अगर आप गिले में पेनाओगी तो उसमें रैसी होने का चांस होते हैं बस अगर आप इन सारे पॉइंटो का जो दो थीन पॉइंट है अगर इन सा पॉइंट का ध्यान रखोगे तो आपको बच्चों का मैं कहरे हूँ किॹ्या कोई रैशिस प्रोब्लम नहीं होगा, कोईपल या भी कोई Crimea धिश्मे स्टीन नहीं होगा तो जरूर अपने डॉक्टर के सथ कंसल्ड कीजिए, उसके बात आपका जो कौन सा डाइपर आपकी वेबी के लिए अच्छा है, अगर आप कोई डॉक्टर आपको बोल देते कि पर्टिकुलर ये डाइपर उसकरो, तो आप वो भी उसकर सकते हो, क्योंकि बच्चों के मामले मैं कुछ भी क्यान से पहले डॉक्टेर से मश्वरीना बहुत जरूरी है, मैं अपने बक्चों को कुछ भी करने से पहले, ईविन। घयपर वगेड़ा भी अगर मैं चैंजिज करती हूँ, तो मैं अपनी डॉक्टर